दोस्तों नमश्का गुरु करपा जर्विदाशन गुरुपड और बैद बाबा चैनल परी सभी दोस्तों का प्यारें का स्वागत है दोस्तों हम लोग पंजाबी हैं और पंजाब का जो अपना खान पीना है वो दुनिया से अलग है पंजाब का रहना सेना लग है खाना पीना लग है पंजाब की दुनिया अलग है तो मैं बच्पन मेरा गाउं में खेती का काम था हूँ कि और कि यह मरें बच्पन की जाद है आप से संजा करने हैं बात तो छोटी सी है पर अगर आपके समझ आ गई था आपकी लाइफ भी चेंज हो जाएगी दोस्तों कि वृष और बचिया लह करें राजवी असे और यह इसको का श्रेक को भी चाहिए है और धेंगा अगर किसी का को सभी थोड़ा इस सचाइज आपसेट वहता था था लोग आपने तो तो आपने इसके बारे में कोई वीडियो देखी नहीं देखी मैंने मेरे को तो कोई दिखी नहीं है कि मैं मेरे दोस्त है राकलांत सिंग दिमान जी वह महाली में कंपनी चलाते हैं तो उनका दोमेन विजनस है वो मेकेनिकल बर्स है तो मैं उनके पास गया हूँ हूँ मेरे बहुत प्यारे दोस्ते हैं बतो बतो मैं बाब चली तो वह बोलते हैं चिपड़ लेने जाना है कि मैंने के चिपड़ क्या करने हैं कि चटनी बना नहीं है कि अच्छा के आपनी चिपड़ की चटनी घाते हैं नहीं यार अमनी कहते हैं तो कारण कौन खाये चिपड़ आज तो मिलते ही नहीं है तो उनको मेरी बात पंच करके वह यार ढूंट तो सही तेरे को मिलते नहीं बच्पन में खाये मैंने के बच्पन दो कौंट्रों में खा लिए जब बूलती थी ते पका हुआ चिपड़ मिठा होता है कच्चा कड़बा होता है और यह खटा भी हो मैं आपको एक बहुत पते की बात पता नहीं बस उसको समझ जाना आपकी लाइफ सब लो जाएगी आप चिपड़ खाते खाना शुरू कर दोगे आज के बाद मेरे पास तो है नहीं कोई बात नहीं आपको 57 किलो ला दूंगा मैं कहां से लादोगे मंडी लगती है मुहली म अलाग अलाग सेक्टरों में मंडी लगते राजस्तान से आता है जिबड़ बड़ी कुछी की बात है यार मेरे को भी 57 किलो ले देना तो जो कि यह काम करते थे एक हमारे पानिपत के दोस्त हैं उनका भी एक पड़ा इस मामले में दोस्त कम है गुरू जादा है गुरू बो बोलना जरूरी है अगर मेरी भी किसी को बात समझाए तो समझ लेड़ा है मैंने उनको बोल दिया तो खुद चिपड़ ढूंड़ने चला गया है तो मैंने चिपड़ ढूंड़े तो बहुत मलो दस पीस किलो कठे किये तो दोस्तों आप से एक बात करनी है कहानी तो जितनी अगर आप मार्किट से रस्ते से कहीं से चिपड़ त्राप्त कर लेते हो अगर पीला है यह पका हुआ है अगर हम जूर कैसट से पीड़ते हैं तो इस बज़ा से पीड़ते हैं हम लोग रात को दहीं खा रहे हैं हमारा खाना पीना रहना सेना सब डिस्टर्व है इस बज़ा से है जोस्तों अगर आपको इस चिपड़ की चटली खाने का शौक डल गया ना अब क्या आपके खांदान से यूर्केसड बाग जाएगा जो लोग हुमारे हर दाल में हर सब्जी में टमटर डालते हैं दही डालते हैं उनका यूर्केसड उनके घुटने दर्द उनकी कमर दर्द उनमें कफ ब्रिधी बनी रहती है इसका प्रजोग बता दूँ फीडियो लंबी हो जाएगी दोस्तों इसकी चटनी खाना शुरू कीजिए यह चार मीने पांच मीने फ्रेज में खराब नहीं होता है बरसात में पैदा होता है मैं जून में जुलाई में इसके पौदे निकलते हैं जो प्राणी जड़े हैं उसमें से भी निकलेंगे जो नया भीज़े उसमें से भी निकलेंगे आप अपने घर के आसपास लगा लीजिए नहीं है तो कहीं भी रोड पे साइड पे मिल जाएगे बंजर जगा में तमटर खाना बंद कर दीजिए इसका आदा आदा ठोकड़ा अपनी सब्जी में डालिए तो आपकी सब्जी का स्वाब बहुत लाजबाब हो जाएगा और आपके शिरीर के लिए लावकरी हो जाएगा तो जो कच्चे चिपन है उ जब चटनी प्रसाइक में बना लेते हैं जुलाई एगस्त स्तंबर अगदूबर तक बनाते हैं उसके शिलका उतारो तो बीज को जो आपको अच्छा लगता है धनिया जो आपके पास है हरी मिर्च है नमक है जीरा डाल दो थोड़ा सा धनिया हरा विया सुका विया जैसा डाल दो उसकी चटड़ी बना करको आपके पेट के आदे रोग खत्म हो जाएंगे इसकी सब्जी बनाते हैं लोग इसका पौडर बना करते हैं एक बार शुरू तो करिए इसको चिंपड सा कहना बंद करके इसको एक बार प्रेम करिए आपकी लाइफ सुदर जाएगी मैंन मैं बचुने जिखा था अभी भी देखा यह मैंने बहुत सारी चिंपड कठे करें हैं कि मैं कि किलों में कठे करें 500 किलों और वो समयं सिस्टम भणा पढ़ा है इसको हम लोग सिर्फ चिपड कहके इसको दुरका रहा है और जब इसका स्वाद देखा मैंने पचासों लोगों को अपने दोस्तों को बताया कि चिपड खाना शुरू करो चट्ली खाने शुरू करो आदू कद बखार जो टाई हेट था वो ठीक हो गया बुटने दर्द कम हो गुरू जी आप पर किर्पा करेंगे जय कुछ देगा